हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सरसाइज 2.5 का question number one, use suitable identities to find the following products. यहाँ पे हमें आइडेंटिटी लगा के आंसर फाइंड आउट करना है, सिंपल मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है। हमें देखना है कि यहाँ पर कौन सी आइडेंटिटी लगेगी किस क्वेश्चन में। अब देखिए जो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है ये है x plus four into x plus ten. अब देखिए हमारे पास फोर्थ आइडेंटिटी होती है वो है x plus a into x plus b. ये जो फोर्थ आइडेंटिटी है इसे हम लिखते हैं एक्स स्क्वायर प्लस ए और बी को ऐड करेंगे, a plus b into x plus a into b. Last में हमने मल्टीप्लाई कर देना होता है ए बी, ए बी मतलब ए इंटू बी। अब हम देखेंगे इस आइडेंटिटी को अपने क्वेश्चन में यूज़ करते हैं। देखिए ए क्या है यहाँ पर फोर और बी क्या है टेन। इसका मतलब यहाँ पर हम x प्लस ए और x प्लस बी अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए हमारा आंसर किस तरह से बनेगा, ये बन जाएगा x square plus a plus b into x. A plus b में हम किस किस को ऐड करेंगे, ए फोर है बी टेन है, four plus ten into x plus last में देखिए क्या है ए बी, ए बी मतलब a into b, four into ten. तो फोर इंटू टेन आप सीधे लिख लीजिए या मल्टीप्लाई करके लिख लीजिए, ये बन जाएगा फोर टेन ज़ा फोर्टी। अब इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, x square plus ten plus four fourteen x plus forty. ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर सेकंड सॉल्व करते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन में भी हम ये आइडेंटिटी लगाएंगे x plus a into x minus b. पर यहाँ पे आपको लग रहा होगा जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें एक्स माइनस टेन लिखा हुआ है, तो कोई बात नहीं, अगर एक्स माइनस टेन भी है तो आप फिर भी इस आइडेंटिटी को लगा के इसको सॉल्व कर सकते हो। देखेंगे कैसे, पहले इसको डिलीट कर देते हैं। चलिए अब देखिए हमारे पास सेकंड क्वेश्चन जो है ये है x plus eight x minus ten.
अब देखिए ये तो पॉजिटिव है तो हमने इसको x plus eight लिख लिया, ये नेगेटिव है तो इसको हम पॉजिटिव लगा के लिख लेते हैं सो that कि हमें क्वेश्चन करने में ईजी हो जाएगा। ऐसे कर लेते हैं, इसे माइनस टेन को अंदर रख लेते हैं। अंदर रखने का मतलब है अब हमने इसको किस फॉर्म में बना दिया, x plus ए, ये a हो गया एट और b क्या बन गया हमारा माइनस टेन। ठीक है, तो इसलिए हमने इसको ऐसा किया है। चलिए अब इसमें आइडेंटिटी लगाते हैं। अब हम सीधे अप्लाई करते हैं, हमें याद हो गई है आइडेंटिटी क्या है, x square plus a plus b into x. A eight है और बी है माइनस टेन, तो आप इसको पहले लिख लीजिए eight minus ten into x plus a into b, eight into minus ten. तो आप इसको लिख लेते हैं, नहीं तो आप गड़बड़ कर सकते हो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। पहले हम इसे ऐसे लिख लेते हैं, तो ये बन जाएगा एट इंटू माइनस टेन। ये देखिए, अब इसको सॉल्व करते हैं, x square plus eight minus ten, eight minus ten कितना होगा, छोटे में से बड़े को माइनस करना है तो हमारा आंसर नेगेटिव आएगा, तो हम माइनस साइन लगा लेते हैं। एट माइनस टेन हमारा बन जाएगा टू एक्स। अब यहाँ पर एट और माइनस टेन का मल्टीप्लिकेशन है, बाहर प्लस का साइन लगाए देखिए और अंदर है माइनस का साइन, तो जब माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होते हैं तो ये माइनस बन जाता है। It means यहाँ पर माइनस आ जाएगा, टेन इंटू एट हो जाएगा एट्टी। तो ये है हमारा आंसर सेकेंड पार्ट का। तो यहाँ पर भी हमने x plus ए और x plus b identity लगा के इसको सॉल्व किया है। अब हम देखेंगे third question. Question number third है, इसमें हमने देखना है कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। तो I think इसमें भी हम यही आइडेंटिटी लगाएंगे। तो थर्ड क्वेश्चन भी ऐसे ही होगा। तो चलिए देख लेते हैं एक बार। थर्ड क्वेश्चन हमारा बन गया three x plus four into three x minus five, three x plus four into three x minus five. अब देखिए a plus b into a minus b. अब हमें पता चल गया यहाँ पर ए क्या है, ए है थ्री एक्स, नहीं ए थ्री एक्स नहीं है, ए क्या है फोर है और बी क्या है माइनस फाइव है। थ्री एक्स को हम किसकी जगह पे यूज़ करेंगे, एक्स की जगह पर यूज़ करेंगे। तो चलिए देखते हैं, x plus a into x plus b identity लगाते हैं तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर। यहाँ पर एक्स क्या है, एक्स की जगह पर हम थ्री एक्स लिखेंगे क्योंकि जो पहला वाला टर्म होता है वो पूरा एक्स होता है, तो यहाँ पर थ्री एक्स है, ये बन गया थ्री एक्स का whole square plus a plus b into x, a है फोर और बी है minus five, four minus five into x, x कितना है थ्री एक्स है, लास्ट में हमने क्या लिखना होता है, प्लस ए इंटू बी। अब देखिए लिखने से पहले हम सोच लेते हैं कि साइन का क्या आएगा। ए इंटू बी मतलब फोर और माइनस फाइव का मल्टीप्लिकेशन, फोर पॉजिटिव में है वो नेगेटिव में है माइनस फाइव, तो प्लस माइनस माइनस होता है, फाइव फोर सा बन गया ट्वेंटी। इसे ओपन करते हैं, थ्री एक्स का होल स्क्वायर बन जाएगा nine x square. Four minus five कितना हुआ देखिए यहाँ पर सेंटर पे, four minus five is minus one, यहाँ मैं ऊपर लिख रही हूँ माइनस वन हो गया। माइनस वन के साथ आपने थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस वन के साथ थ्री एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स बन जाएगा, क्योंकि हम मल्टीप्लाई करते हैं कोफिशिएंट्स को, वन को और थ्री को करेंगे बस, और लास्ट में है माइनस ट्वेंटी। तो ये हमारा थर्ड पार्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए फोर्थ पार्ट इस तरह से लिखा हुआ है। तो ये फोर्थ पार्ट बेसिकली क्या है, ये है वाई स्क्वायर, वाई की पावर टू, उसको ऐसे लिख रखा है, ये है y square plus three by two एक टर्म, और दूसरा टर्म है y square minus three by two, ये आपका सेकेंड टर्म है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम ये वाली आइडेंटिटी लगाएंगे, नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या बन रहा है, ये यहाँ पर x plus a into x plus b नहीं बन रहा है। आप x plus a into x plus b बना भी सकते हैं। क्यों बना सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर अगर आप थ्री बाई टू और दूसरा जो है माइनस थ्री बाई टू है तो उसको पॉजिटिव में ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप एक दूसरी आइडेंटिटी भी लगा सकते हो जो है a plus b into a minus b, हम उसको लगा के भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर वो लग रही है तो वो थोड़ा सा ज़्यादा ईजी होगा। देखिए ये वाली हमारे पास एक और आइडेंटिटी है, a plus b into a minus b. जब एक पॉजिटिव का है और एक नेगेटिव का है और यहाँ पर कांस्टेंट टर्म दोनों के सेम है तो हम ये वाली आइडेंटिटी लगा लेंगे। तो ये होता है a square minus b square. देखिए तो अब हमारे पास ये क्या बन जाएगा, a square minus b square लगाएंगे। ए स्क्वायर मतलब वाई स्क्वायर का स्क्वायर, ये हो गया, क्योंकि ए क्या है, ए है वाई स्क्वायर और बी क्या है थ्री बाई टू, तो a square minus b square, b है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, वाई स्क्वायर का स्क्वायर ये बन गया वाई की पावर फोर। थ्री का स्क्वायर करेंगे ऊपर पहले, देखिए थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, नीचे टू का स्क्वायर हो गया टू टू ज़ा फोर, तो ये हमारा आंसर आ गया y to the power four minus nine by four. तो इस तरह से हमने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया है। इसके बाद देखते हैं फिफ्थ पार्ट। जो फिफ्थ पार्ट है हमारा, उसमें भी आप a plus b into a minus b लगा सकते हो। तो देखिए ये है three minus two x into three plus two x. अब यहाँ पर भी हम a plus b into a minus b लगाएंगे। देखिए यहाँ पर ए कितना है, थ्री है, और बी कितना है, टू एक्स है। तो a minus b into a plus b बोलो चाहे a plus b into a minus b, ये हो जाएगा a square minus b square. A है three, three square minus b है टू एक्स, तो टू एक्स का whole square, three square is nine, two x square, तो टू का स्क्वायर करेंगे फोर और एक्स का हो जाएगा एक्स स्क्वायर। तो ये हमारा आंसर आ गया nine minus four x square. इस तरह से हमने ये क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, वो भी इसी एप्लीकेशन पर बेस्ड है, a plus b into a minus b पर और a square minus b square पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू हमारा इस तरह से है। इसमें लिखा है evaluate the following product without multiplying directly. अब देखिए जैसे इसमें फर्स्ट पार्ट है one hundred three into one hundred seven, ये हमने मल्टीप्लाई करना है। अब इसमें डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन नहीं करनी है, हमें आइडेंटिटी लगानी है। इसके लिए हम देखेंगे कि अपने इस क्वेश्चन को आइडेंटिटी में कैसे ब्रेक करेंगे। तो देखिए वन हंड्रेड थ्री हमें पता है ये होता है वन हंड्रेड प्लस थ्री, हम इसको ऐसे ब्रेक कर रहे हैं पहले दो पार्ट्स में, और वन हंड्रेड सेवन है इसको हम ब्रेक कर रहे हैं वन हंड्रेड प्लस सेवन में। ये हमारा सेकेंड टर्म हो गया। अब हम इसमें अप्लाई करते हैं। देखिए जो वन हंड्रेड है इसको अगर हम x मानते हैं, ये अगर x हो गया वन हंड्रेड और थ्री जो है ये a हो गया और जो सेवन है ये b हो गया। तो ये देखिए x plus a into x plus b के फॉर्म में बन गया है। तो चलिए इसमें यूज़ करते हैं एक्स स्क्वायर, एक्स है हंड्रेड तो ये हो गया hundred square plus a plus b into x, a plus b कितना हो जाएगा, ए थ्री है बी सेवन है, three plus seven ten, ten के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है एक्स, एक्स कितना है हंड्रेड है, प्लस ए इंटू बी, क्योंकि हमने इसके बाद ए इंटू बी करना होता है लास्ट टर्म में। ए इंटू बी कितना हो गया थ्री इंटू सेवन, ये हो गया ट्वेंटी वन। इसको ओपन करेंगे, हंड्रेड का स्क्वायर हो जाएगा, वन के आगे four zeros, hundred into ten one thousand plus twenty one, तीनों को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा वन वन ज़ीरो टू वन।
तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू का हमने फर्स्ट पार्ट देखिए आइडेंटिटी लगा के सॉल्व किया है। अब सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में हमारे पास क्वेश्चन है 95 मल्टीप्लाई 96। अब हमें पता है 90s वाले जो नंबर होते हैं वो 100 के क्लोज होते हैं, तो 95 जो है वो 100 से कितना क्लोज है, इसको हम लिख सकते हैं 100 माइनस फाइव, और दूसरा है 96, इसको हम लिखेंगे 100 माइनस फोर। अब देखिए यहाँ पर हम फिर से आइडेंटिटी लगाएंगे, x plus a into x plus b, और यहाँ पर ए और बी क्या हो जाएगा, एक्स हमारे पास हो जाएगा 100, क्योंकि जो दोनों पार्ट्स में सेम होता है वो एक्स होता है, तो ये एक्स हो गया, और ए कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस फाइव, और बी हो जाएगा माइनस फोर। तो देखिए आइडेंटिटी लगाते हैं, एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा 100 का square plus a plus b into x. अब ए प्लस बी हम सीधे कर लेते हैं, ए कितना है माइनस फाइव है और बी है minus four, minus five minus four ये हो गया minus nine into x, x कितना था हंड्रेड था, इसके बाद प्लस ए बी, लास्ट में हमने प्लस ए बी करना होता है, plus a into b, a minus five है बी माइनस फोर है, माइनस माइनस जब मल्टीप्लाई होगा पॉजिटिव हो जाता है, फाइव फोर हो जाता है ट्वेंटी। अब हम इसको ओपन करेंगे, हंड्रेड का स्क्वायर हो जाएगा, वन के आगे four zeros, minus nine into hundred minus nine hundred plus twenty. अब देखिए इसको सॉल्व करना है। इस तरह के क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले हमने जो पॉजिटिव नंबर है उसको ऐड कर लेते हैं, ये हो जाएगा ten thousand twenty minus nine hundred, दोनों का आप सब्ट्रैक्ट करोगे आपको आंसर मिल जाएगा nine thousand one hundred twenty. तो ये आपका सेकंड पार्ट था। इसी तरह से थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट में हमारे पास नंबर है one hundred four into ninety six. अब देखिए वन हंड्रेड फोर को हम लिख लेते हैं hundred plus four, ninety six को हम क्या लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस फोर। अब यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर हम कौन सी आइडेंटिटी बना रहे हैं, a plus b into a minus b. तो ये क्या होता है, a square minus b square होता है। ए है हंड्रेड तो ये बन गया hundred square minus b four है फोर स्क्वायर, तो ये बन गया टेन थाउजेंड माइनस सिक्सटीन, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिल जाएगा nine thousand nine hundred eighty four. तो इस तरह से ये था क्वेश्चन नंबर टू। तो इस एक्सरसाइज टू पॉइंट फाइव का हमने क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे डिस्कस किया है। Thank you.